इधर 36 गण में भाजपस सरकार के एक मा का कारिकाल पूरा हो चुका है इस मामले में उपमुख्य मंतरी अरुन साव का बयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि उपलब्दियों से भरा रहा है ये एक मा का कारिकाल मोदी की गारेंटी की कई बड़ी बाते पूरी हुई है इसके अलावा अरुन साव ने क्या कुछ कहा है सुनाते हैं आप 36 गण में नई सरकार को एक महिने पूरे हो चुके है उपमुख्य मंतरी अरुन साव जी इस वक्त हमारा साथ जब मोदी कारेंटी की बड़ी बड़ी बाते हमने पूरी की है और चत्तिरगण की जनता में एक नया आत्मविश्वास जगा है नया उत्साह जगा है नई सरकार को लेकर लोगों की उम्मीदें और आकांचाएं बढ़ी है और इससी दुरुप से हमारी सरकार विश्वास जी के नत्रेतों में मानमी नरेंद्र मोदी जी के मार्जर्शन में चत्तिरगण खुसहाली और तरक्की की और आगे बढ़ेगा अठारा लाख हावास की बात हो या 21 फिंटल धान खरीदी की यह हुआ लेकिन दो विशे ऐसे हैं 31 सुरुपए में धान खरीदी और महतारी वंदन योजना जी इस पर सबकी निगाहे टिकी तो क्या कहने किस दिए देखिए हमारे माननी मुक्यमंतरी विश्मुदेव साइजी ने बहुत इसपस कर दिया है कि हम धान की कीमत 31 सौ रुपए देने वाले हैं और तक महतारी वंदन योजना की बात है मोधी की गारेंटी है एक एक गारेंटी पूरी करने के लिए हमारी सरकार प्रतिबद्ध है आप उपलबधियों से भरा बता रहे हैं लेकिन नेता प्रदीपक चरंदास महन का कहना है कि केंदर साशित प्रदेश इन एक महिने में बन गया जो भी फैसले हो रहे हो केंदर सो रहे क्या कहेंगे चरंदास महन जी बहुत वरिष्ट राजनेता है अपने पांस साल के जो काम है उनकी सरकार की एक बार उसके बारे में बात कर लें कि उन पांस सालों में कैसी दूर्दसा कांगरेस की सरकार ने शत्तिर गड़की की है और ये उपलब्धियों की सुरवात हमारी सरकार ने एक महने में किया है आज प्रदेश की जनता खुस है और जनता की अपेच्छाएं और उम्मीदें हमारी सरकार से है क्योंकि उन्हें पता है कि करेंगे तो यही करने वाले ही हैं और इसलिए चातिर गड़के लोग खुस हैं और उम्मीदें हैं उनसे और उनकी उम्मीदों को पूरा करेंगे तो 36 गड़की 11 की 11 लोग सबसीटे जीतेगी भारती जनता पाल्टी और मोधी की गरेंटी को पूरा करने का काम इन एक महिना में हुआ यह कहते हुए उपमुख्यमंत्री एरुन सौन जरा रहे है केमरा इकराम कुरेशी के साथ गोरोशन मानिस 24-7 राइपूर